कि नमस्कार एक्जोटिक वेबीनिया डिजिटल चैनल वर्ल्ड वाइड में आप सभी का स्वागत करती हूं और हेल्थ अवर्नेस सीरीज में हमारे साथ है डॉक्टर अनीता शाजी जो गाइनेकरोजिस डॉक्टर है और हमने आगे बात की थी कि जो महिलाओं में अभी कैंसर की मातरा बहुत बढ़ गई है और महिलाओं को जब कैंसर की बात आती है तब पहले तो पता चलता है तब इतनी गबराज आती है तो ये सब बाते हम आज अनीता जी से करेंगे लेकिन आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ब्रेस्ट कैंसर बहुत ही ज़्यादा मातरा में महिलाओं को ब्रेस्ट कैंसर हो रहे है तो वो उनको किस तरह से ध्यान रखना चाहिए उनको किस तरह से सेंटेंस होते है उसके मतलब लक्षन क्या होते है और कहां पर उनको ध्यान देना चाहिए किस तरह पर ट्रेट्मेंट करवानी चाहिए किस तरह से उनका एकजामिनेशन होना चाहिए हुँ है ये सब आज बात करने वाले है अनिता जी से तो अनिता जी आगे प्ला प्रहुल प्रकॉर के लुपिल सीने जो महिलाओं में दिखने को मिलते हैं वेरी गुड़ी इवनिंग फ्रेंट्स फस्ट फॉल थेंक यू आमीनी फॉर गिविविग इस ऑपर्चुनिटी तो प्रेड मैसेज रिगार्डिंग ब्रेस्ट कैंसर इन आल दे वीमें आफ दिजेज महिलाओं में ज़्यादा तर पाए जाने वाले कैंसर में एक है इसर्वाइकल कैंसर यानि घरभाइशे के मुख का कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर यानि स्तन कैंसर-गरभाशे की दिवार का यानि यूट्राइन कैंसर एंड- ओवेरियेन कैंसर, as well as mer यान ॒ंद स Insurance 13 आप अपन करें unless पए लेते आंगेस की से बात पन करें तो यूजराली सर्वाइकल कैंसर उससर फॉस्ट इन्डिया लिश्टं कंचरीАने बहिएं आद से पहले की बात अपन करें तो ब्हर,इन इस पॉस्टमट इन्डिया समयग कोलाता बात दूद सिताओं पर लेकिन लास्ट फॉर फाइज से हम देख रहे हैं कि अपने देश में भी इंडिया में भी breast cancer has reached on the topmost level. सो cervical cancer के बदले हमारे देश में भी breast cancer के पेशन्स ज्यादा तर पाये जाते हैं और second number पे cervical cancer हो गया है. हम अगर ऐसे incidence देखे तो ऐसा माना जाता है कि developed countries में हर आठ women में आठ स्त्रियों में एक स्त्री में गरबाशी stun cancer होने का chance रहता है और हमारे देश में जैसे गीने तो 25 से 30 स्त्रियों के पाई की एक को ये stun cancer होने का chance पाया जाता है. जी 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 तो दर्शक मीतर जो अगर आप last मतलब अभी अभी जुड़े है तो हम बात कर रहे हैं breast cancer और मैलाओं में ये अभी बहुत ही ज्यादा मात्रा में breast cancer बढ़ गए है लेकिन अगर आप breast cancer से बचना चाहते हैं अगर आपको सही तरस ही अगर जानकारी नहीं मिल रही है तो वह काफी हद तक बढ़ भी सकता है और आप नहीं अच्छे होते हैं और काफी लेडी को मैंने ऐसा मैम देखा है कि उनका breast निकालना पड़ रहा है उनको बतलब जब एक नारी की कहा जाता है कि नारी का वह एक अंग ऐसा है कि उनसे ही उनकी रौनक बढ़ती है उनी से ही वह पहचानी जाती है तो यह स्तुन कैंसर की हम बात करते हैं तो मैं यह बहुत बढ़ गए हैं तो वह किस मात्रा में मतलब स्तुन कैंसर होता है वह भी हमारे दर्शा को आप बताए है एचली यामिनी जी हम देखे तो कैंसर का एक्जिट का एक्जिट का एक्जिट कारण ऐसा कोई पाया नहीं जाता है बट सर्टन रिस्क फैक्टर्स याने जो जोखमी परीबल है वो कौनसे कौनसे है उसके बारे में हमको जानकारी दर्शकमित्रक को देना बहुत जरूरी है यह स्पेशली इसा माना जाता है कि जो स्त्रियों में इस स्तं कैंसर में उसका रिजन एक्सस ऑफ एस्ट्रोजिन होर्मोन जो एक फीमेल का में होर्मोन है उसकी वजह से होता एं तो जो Cafu में माशीकश्टरॉस बहुत शुरू जल्डिव शुरू होता है यानि यूजिवल अगर लड़की में मासिक स्ट्राव बहुत शुरू आतमें जल्दी एज में शुरू होता है और मेनोपोस लेट आता है। यूसली हमारे देश में मेनोपोसल लेज 46-47 यर्स की गिनी जाती है। अगर लेडीज में स्ट्री में मेनोपोसल लेट आता है 51 यर 55 यर्स पर आता है। दोस फिमेल्स यानि वो स्ट्रीयों में स्टन कैंसर के चांसिस ज्यादा होते है। दूसरी एक चीज जो स्ट्रीयों स्टन पन नहीं कराती है। आज कल हम देखते हैं कि every woman अपनी figure को disturbed नहीं होए। ऐसे बारे में बहुत सारी सोचती है। और बहुत सारे meat, breast के बारे भी, actually breast is a, it is formed of fatty tissue as well as milk producing glands. और breast का यनि stunt का एक main street के लिए उपयोग तो जब बच्चा पैदा होता है तो उसको stunt-pan कराने का है। पंड हम लोग देखते हैं कि media द्वारा उसका बहुत सारा wrong प्रचार हो रहा है। कि only उसको ही streaky beauty के बारे में importance दिया जाता है। तो कई बार बच्चियों का breast development नहीं होता है तो उसकी mothers भी बहुत conscious हो जाती है। और खुद बच्ची भी ऐसा सोचने लगती है कि क्यों मेरा breast development नहीं हो रहा है। इसी तरह जो आजकल लोग बच्चा पैदा होने के बाद भी कई ओरते ऐसा करते हैं कि अपने बच्चे को खुद अपना stunt नहीं कराती है। कि stunt पान करने के बाद अफकोस थोड़ा breast का जो structure होता है वो थोड़ा सा डीलापन उसमें आ जाता है। तो उसकी वज़र से कई लोग उसको avoid करते हैं। पर आइडियली मेरी सबसे इसी बींती है कि minimum six to nine months तो breastfeeding अपने बच्चे को कराना ही चाहिए। तो जो लोग breastfeeding नहीं कराते हैं। उनमें भी breast cancer के chances ज्यादा है। या मैंनी आजकल हम देखते हैं कि बहुत सारी औरते अफकोस अपनी society male dominated है। बहुत सारी लड़कियां औरते केरियर oriented बन रही है। तो अपने profession में अपनी career में आगे बढ़ने के लिए late marriages होते हैं और late बच्चा प्लान करते हैं। तो those who are being mother after the age of 30, तीस साल के बाद जो पहला बच्चा पैदा करते हैं। उन लोगों में भी breast cancer के chances ज्यादा पाये जाते हैं। Then, obese patient, आजकल हम देखते हैं कि हमारी lifestyle ऐसी हो गई है कि obesity has become very common, तो जो लोग obese होते हैं, हमारी body में जो estrogen hormone होता है, जो सरीर की fatty tissue होती है, उसमें उसका संग्रा पाया जाता है। तो जो स्त्रियों ज्यादा obese होती है, या तो menopausal age में जिसका weight बहुत ज्यादा बढ़ने लगता है, और वो जो ध्यान नहीं देती है, तो ऐसे लोगों में भी breast cancer होने के chances काफी है। Then, PCOD, PCOD आजकल हम बहुत young girls में पाये, means हमारे पास बहुत सारी young girls आते हैं, जिसमें PCOD का problems होता है, और by research ऐसा detect हुआ है, कि जो young girls को अपनी शुरुआत की life में PCOD होते हैं, तो उनको लेटर एज में metabolic syndroms, means hypertension, diabetes, obesity, thyroid problems, वो सम होने का chances ज्यादा है, तो PCOD वाले patient को भी लेटर एज में stun cancer होने के chances हो सकते हैं, and then, जो menopausal hormone therapy, जिसमें estrogen hormone का उपयोग किया जाता है, usually we are giving it with proper diagnosis and proper मात्रा में उसको देते हैं, but those which patients don't follow the doctor's advice, और अपने मन से ऐसे ही ज्यादा लेते रहते हैं, या उसका जो correct तरह से उसका जो reach से उसको जो देना चाहिए उस तरह से नहीं दिया जाए, और excess of estrogen दिया जाए, तो उसकी ऐसे patient को भी कभी-कभी वह breast cancer होने के chances रहते हैं, so these are risk factors mainly, जो स्त्रियों में stun cancer के लिए वह जवाबदार है, जी जी तो हमने जो बात की वह stun cancer की वज़र से होता है और उसके risk factor क्या है, वह हमने आप सबको बताया, अनिता जी ने बहुत ही अच्छी तरह से समझाया की risk factor क्या है stun cancer के लिए और उसकी वज़र क्या है, तो आगे चलके हम बात कर रहते हैं कि कीन में यह ज्यादा होते हैं, वह भी हमने साथ बता ही दिया है कि कीन-कीन लोगों को मतलब की इस तरह से यह होता है, जी आज कल क्यूं हम ज्यादा मात्रा में stun cancer की patients देखते हैं, उसकी वज़र या मीनी बताऊं तो हमारा lifestyle, आज कल हम लोग भी western culture को follow कर रहे हैं और हम लोग भी उनकी तरह से हमारा lifestyle ऐसा sedentary बन गया है, बैठाडू जीवन हमारा है, हम लोग भी junk food ज्यादा खालेते हैं, प्रिजर्वेटिव वाले बहुत सारे शीच संग्र करके रखते हैं और हम जब को भी जब time महीं मिलता है, तो उसका ही use कर लेते हैं, बिल्कुल सही बात है, तो sedentary lifestyle, हमारी food habit and lack of exercise, अज सबको ऐसा ही है कि मेरे पास कसरत करने का time ही नहीं है, मैं इतनी busy हूँ कि I don't have time for doing exercise, तो exercise नहीं किया जाता है और हम लोगों की रहने की खाने पीने की आदत, बहुत सारे लोगों मैं देखती हूँ कि late night तक work करते हैं, और जल्दी उठते नहीं हैं, late उठते हैं, तो जो आजकल हमारी जो life बन गई है, हमारे जो lifestyle modification जो हो गया है, तो हमारी sedentary life is also one of the very important factor, कि उसकी वज़र से हम लोग में, आजकल हम लोग ज्यादा रस्तान cancer के cases detect, पाए जाते हैं हमारे हम लोग को. बट इसके बढ़ने के कारण क्या माने जाते हैं? इसके बढ़ने के मेन कारण यही माने जाते हैं, कि हम लोगों की lifestyle अच पूरी बदल गई है. उनके breast cancer के लक्षन क्या होते हैं? यह, that is very important. breast cancer यह ऐसा cancer है, कि usually वह बहुत late stage में ही पाया जाता है, क्यूंकि लोगों में इतनी awareness नहीं है. कई बार ऐसा होता है, कि being a female, हम भी ऐसा करते हैं, कि पूरे घर का परिवार का सब कुछ ध्यान देते हैं, पर खुद के लिए इतना ध्यान नहीं देते हैं. और कई बार हमारे पास ऐसे patient आते हैं, कि breast में कभी कुछ गांट पाई जाती है, तो वो बताते हैं कि यह तो गांट बहुत टाइम से थी मैडम, लेकिन वो पेंट नहीं करती थी, तो हम उसके लिए हमने उसके ओकर ध्यान नहीं दिया, तो सबसे पहले breast cancer के जो हम लक्षन अगर गीने, तो गांट याने abnormal growth in the breast, ब्रेस्ट में कभी कोई छोटा मोटा गांट पाया जाता है, तो वो एक सबसे पहला उसका लक्षन माना जाता है, दूसरा breast की nipple में से abnormal discharge, नॉर्मल breast में whitish milky discharge या तो greenish yellow discharge पाया जाए, तो that is normal, उसके लिए कोई tension करने की बात नहीं है, पर अगर breast में से blackish या brownish और reddish bloody discharge होता है, तो that is also one of the symptom of breast cancer, तो यह भी हम सब को ध्यान देना चाहिए, जो गांट है, most of the लोग ऐसा भी मानते की cancer means cancel, ब्रेस्ट में कोई भी गांट पाई जाए, तो वो cancer की गांट होती है, ऐसा मान के डर जाते है, पर हकीकित में ऐसा नहीं है कि breast में कोई जाने वाली बहुत सारी गांटे inase end याने के normal होती है, वो cancerous नहीं होती है, पर जो गांट painful होती हैं, ज्यद्धातर cancer बिना की होती है, जो गांट painless होती है, जिसमें pain नहीं होता है वो गांटे usually cancer की होती है, तो breast में अगर मान लो breast का size तुम्हारा abnormal रूप से बढ़ रहा हो या तो कभी nipple में से discharge हो रहा हो breast की जो चमड़ी होती है वो ठीक हो जाती है या तो संत्रा के छिलके जिसी हो जाती है tough तो ऐसे भी वो भी एक breast cancer का लक्षन माना जाता है दूसरा अपना जो कोलर बोन होता है कोलर बोन के पीछे या तो फिर एकजील आया ने बगल में अगर गांट पाई जाती है तो वो भी एक अगर लेवल का कैंसर का वो चीनह माना जाता है सो दीज आर कॉमन सिंटम्स रिगार्डिंग ब्रेस्ट कैंसर जी और हर औरत को मेरी एक रिक्वेस्ट होगी कि इसी प्रकार का कोई भी सिंटम्स अगर उनमें हो तो उनको तातकालिक अपने डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए क्यूंकि आजकल साइंस इतना आगे बढ़ा है टेखनोलोजी इतनी आगे बढ़ी है कि अगर स्टान कैंसर अर्ली केस में डिटेक्ट होता है तो उसको बहुत अच्छी तरह से हम उसका इलाज कर सकते हैं और औरत की लाइफ अच्छी तरह से बचा सकते हैं जी बहुत बहुत धनियवाद मैम आपका अपने बहुत अच्छी तरह से ब्रेस कैंसर कैसे होता है किस तरह से होता है उसके लक्षन क्या होते हैं काफी सारी बाते हमारी अगर जो महिलाएं देख रही है यह हमारा लाइफ शो तो जरूर उनको पता चला होगा कि ब्रेस कैं हैं हम बात करते थे ओिस की जनेता बाहुत ज़ा वीज तो आगे चलते हैं मैं ब्रेस्ट केंसर जो होते उसकी скорее कैसे करदी जाती है यह यह सबसे पहले तो मैं screening क्या होता है वह बताना हम लोग मानते हैं कि prevention is better than cure हमेंसा पानी से पहले पाल बांधनी चाहिए हम लोगों में गुजराती में कहावत है कि पानी पहला पाल बांधनी जो यह तो screening means it is a technique by which हम भवीशी में होने वाले cancer के वारे भी बहुत early knowledge पा सकते हैं कि हम detect कर सकते हैं बवीशी में अगर cancer होने के chances हैं तो वह हम बहुत पहले उसको किस तरह से पाए जाए इस तरह से हमको पता चल जाए उसकी जो technique है उसको screening कहा जाता है अभी breast cancer के लिए screening में available methods हम गीने तो सबसे पहले तो हम दर्शक मित्रों को ये सला दूँगी कि हर औरत को खुद self breast examination करना सिखना चाहिए It is one of the very important thing हर स्त्री को जैसे मासिक खतम हो जाता है Usually मासिक आने से पहले body में जो salt और fluid retention होता है तो ज़्यदातर औरतों को breast में heaviness लगती है breast pain होता है तो always breast examination का सबसे बढ़िया time है मासिक खतम होने का immediate period याने जैसे मासिक आपका खतम होता है उसका बात का जो first week होता है उस week में हर औरत को अपना breast examination करना चाहिए मान लोग कि कई लोगों को menopause आ गया है मासिक उनका बंद हो गया है तो उन लोगों को महिना का एक fixed day या तो पकड़ लेना चाहिए fixed day नक्की कर लेनी चाहिए कि उस दिन उनको हर मेने में अपना खुद का breast examination करना चाहिए अब ब्रेस्ट examination कैसे करना उसमें क्या क्या देखना चाहिए जी मिरर के सामने खड़े रखे हर औरत को अपने दोनों breast examination करने चाहिए कि breast का size कैसा है एक breast बड़ा हो गया हो एक छोटा हो गया हो या एक ज्यादा tight हो गया है एक एकड़म लच गया है लूज हो गया है वो देखना चाहिए कहीं कुछ उसको ऐसा लगे पालपेट करने में कि उसमें कुछ छोटी मोटी गांट फील हो रही है तो तुरंट उसको notice कर गए डॉक्टर को consult करना चाहिए नीपल का level कुछ उपर नीचे नहीं हो गया है दोनों का वो देखना चाहिए नीपल में से कोई प्रकार का discharge नहीं है जैसे मैंने पहले बताया कि संत्रा के छिलके जैसी skin कभी-कभी बन जाती है यह जो cancer breast होता है उसमें तो ऐसा कोई changes नहीं है color change नहीं हुआ है अरियोला यहने के नीपल की आजुबाजु का certain skin या breast कि वो notice करना चाहिए और self breast examination के लिए बाया breast examin करने के दाया हाथ और दाया breast examin करने के लिए बाया हाथ यूज करना चाहिए और breast examin करने के लिए ये अपनी जो हथेली है उसको दीरे से पूरे breast में गुमाना चाहिए clockwise as well as anti-clockwise direction में अगर आप दीरे दीरे उसको इस तरह से गुमाओगे तो चोटी-मोटी भी कुछ गांट होगी तो आप तुरंट उसको नोटीस कर पाओगे दबाने से उसका ऐसा आपको पता नहीं चल पाएगा बट जेंटल examination करने से from clockwise direction and anti-clockwise direction as well as from nipple to lateral part on each breast examination करने से कुछ भी abnormality होती है तो उसमें पता चल जाता है second screening method is examination of the breast by gynecologist मेरी हर औरतों को सला है usually especially after the 35-40 years के बाद वाली स्त्रियों क्यूंकि जैसे पहले भी हमने बताया था कि यह cervical cancer, breast cancer, uterine cancer all most of the cancers usually 35-40 years के बाद में commonly पाये जाते हैं तो 40 years के बाद में हर औरत को साल में एक बार gynecologist के पास जाके breast examination करवाना चाहिए क्यूंकि breast examination करने से जो कुछ abnormality आप खुद नहीं पा सकते हो वह doctor better way में जानकारी पा सकता है और आपको उसके बारे में बता सकता है तो और जहां मेमोग्राफी उसके बारे में आपको में बाद में बता रही हूं उसकी सगवड नहीं होती है जसे बहुत रिमोट एरिया है बहुत विलेज प्लेस है जहां इस प्रकार की सुवीदा नहीं होती है वहां रही है बहुत कीमदा है जाता है युज में नहीं हो जाता है यूजासे नहीं में इसकन आते जागिशक को भी सला देनाई चाहिए कि बीश अठार बिस साल से अपना ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करना शुरू कर देना चाहिए तो देभी आवार ओफ दीश्यों ओ देर ब् का structure कैसा है अगर उनको पता है तो ही फिर बड़े होने के बाद में उनको पता चल सके कि उनके बेस्ट में क्या changes हो रहा है अगर कभी देखा ही नहीं हो उसको चुआ नहीं हो तो युज वरी उनको भी फिर कुछ तो बनॉर्मालीटी होती है तो डिटक्ट करने में तकलीफ होती है सो सेलf एक्जामिनेशन जैसे हम हर साल जाना जरूरी है और घर चाइक पास प्रेस्ट एक्जामिनेशन कराना भी बहुत जरूरी है अभी थार्ड इंपॉर्टन्ट थिंग है मैमोग्राफी, मैमोग्राफी से बहुत सारे लोग यामी बहुत डरते हैं, हम कभी कभी पेशन को भी एडवाइस देते हैं, तो पेशन यूजवली घफराते कि नहीं मैमोग्राफी में बहुत पेइन होता है, इस वरी डेंजरस प् को विननती है कि मैमोग्राफी एक स्पेशल मसीन से उसमें तपास की जाती है, और उसमें ब्रेस्ट को अफकोस कॉम्प्रेस किया जाता है, वो मशीन जो होता है उसके बीच में, बट उसमें इतना ज्यादा कोई तकलिफ नहीं होता है, इसके लिए डरने वाली कोई बात न नहीं होती है, या दुसरा कोई इंजेक्शन देने की या वो कुछ करने की जरूवत नहीं होती है, simple it is a little bit compression is given to the breast tissue and mammography is done, बहुत सारे हो कैसे, उसी तरह से self mammography होगी, सारी, सानोग्राफी जैसे हम करते है, सानोग्राफी में पेशंट को टेबल पे लेटा के सानोग्राफी जाता है, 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 जाता अबी मेमोग्राफी करने से पहले थोड़ी औरतों को ध्यान रखना चाहिए कि युजवली विटामीन एप सी एक कोई टैबलेट लेते हो या तो सेलेनियम की टैबलेट लेते हो तो उनको दो तीन दिन पहले वो बंद कर देनी चाहिए क्योंकि उसमें कभी नहीं तो फिर आजकल मोस्त अब लेडी जैन सब तो डियो उसके पहले यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि उसकी वजह से कभी-कभी आटिफेक्ट आती है तो ये थोड़ी चीजे ध्यान रखके यूजवली जिनको हम मैमोग्राफी भी एडवाइस करते हो यूजवली पीर खत्ब होने के अब फर्स्ट वीक में एडवाइस करते हैं तक उसका ब्रेस्ट का भी पूरा अच्छी तरह से उसमें पिक्चर आया जाए और उच उसमें एबनॉर्मालिटी है तो डिटेक्ट हो सकती है तो ये हम बात करते ब्रेस कैंसर में मेमोग्राफी किसको करानी चाहिए किस तरह से मेमोग्राफी एडियली किस-को करानी चाहिए मेमोग्राफी यूजवली वार के एक बार तो क्रानी चाहिए युच एग सरे नहीं सहये यूर्ण स्च्रेय ब्रेस्ट केंसर साथट में जो और्रतों को जो स्त्री के मम्मी को, बहन को, मौसी को, दादी को, ब्रेस्ट कैंसर हुआ हो, तो उन लोगों को भी मेमोग्राफी करानी जरूरी है, क्यूंकि, of course, it is not always genetical disposition होता है, बट, 8-10% में genetic factors भी उसमें involved होते है, of course, अगर आपके later, means, दूर के रिष्टेदारों में हुआ होता है, तो वो ज्यादा important नहीं है, पर आपके एकदम immediate relative में अगर breast cancer हुआ है, तो उन लोगों को खास करके ध्यान देना चाहिए, अगर एक breast में किसी को breast cancer हुआ है, तो वो औरत को दूसरे breast cancer होने के chances होते हैं, तो ऐसी ओरतों को भी mammography, even breast cancer का treatment लेने के बाद में, दूसरे breast के लिए करानी चाहिए, बस उनको, मतलब कब करवानी चाहिए, और किसको करवानी चाहिए, मतलब कौन से ऐसे sentence हो या ऐसा कुछ होता है, कि कब ये mammography करवानी चाहिए, या मिनी के period खतम होने के बाद, immediately करानी चाहिए, और 40 साल के बाद, usually, सब को करानी चाहिए, अगर breast cancer हुआ या तो आया है, तो उसकी treatment फिर किस तरह के होती है, एक थोड़ी बात इसमें, आपको में बता दू, या मिनी, कई लोग में बहुत सारी myths होती है, कि जो लोग bra use करत करते हैं, इसमें कभी breast cancer का डर रहता है, कई लोग ऐसे सोचते हैं, कि वह वायर वाली bra use करते हैं, उसमें इस प्रकार की तकलीफे होती है, पावडर यूस करते हैं, तो उसकी वज़े से breast cancer होता है, but all these are wrong beliefs, या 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 वायर वाली bra से नहीं कुछ breast cancer होता है, आट च्कार होता हम नहीं, जो तंक है करते हैं, इस मुझा एक छॉप रस पावडर, यह से breast cancer होता है, उससे breast cancer होता है, जिसे रॉund तो रहे बचाछ से पारेते ही तो जिस को पूर्रा हुप नुचाल देना पड़ेगा, और जैसे हमने पहले बताया के hundredμέין स्थ्द तो उसकी विज़े से मेरा ब्रेस्ट पूरा निकाल देना पड़ेगा लेकिन अभी एडवांस टेकनोलोजी इतनी अच्छी सब हुई है यामीनी के अभी अगर कैंसर ब्रेस्ट कैंसर अगर बहुत अरली स्टेज में डिटेक्ट होता है तो उसका लिमिटेड पार्ट ही उसक और स्टेड साथ करते है तो अरव जर्च नालना भी पड़े तो देन ऑलसो नाव बहुत आरी कोस्मेटिक शर्जरी जिसके जरिए आप नुब ब्रेस्ट भी फ्रम कर सकते है या तो दोस बीज्जर को टूर अनेबल टो अफोर देट या थे ऐा या तो यू आपना कि बारेमें उसकीटरीटमेंट के बारे पारेमें यहां दर्सकों पहने निद बताना जरूरी नहीं है आप precise बेस्टरीटमेंटरीमें ढहते हैं वाद ब्रेस चैनरल स्रज़री होती है BAR टेपनेंडिग अपन अपन टाइप गैंसर उसके लिए टाइपक के आगे फिर रेडियो थेरापी दी जाती है गिमो थेरापी दी जाती है और दूसरे देपेंडिंग अपन तर हार्मोन थेरापी भी दी जाती है जी तरिकी संफरेंट और सही मात्रा में हगर हो मतलब मात्रा तो नहीं कह सकते पर जब फरूसल Janeiro क Prof contempor Yves प्रेस्ट कैंसर काफी मात्रा में महिलाओं को होता है सबसे पहले तो मैं सबको दर्शक पित्रक को यह सला देना चाहूंगी कि ब्रेस्ट में पाए जाने वाली हर गांट कैंसर की नहीं होती है इसके लिए अल्वेज बी वेरी पेशेंट बिल्कुल चिंता मत करना क्यूंकि बहुत सारी गांट है बिनाइन याने के नॉर्मल होती है यूजरी जैसे मैंने बताया के ब्रेस्ट में जो गांटे होती वो कभी-कभी चर्वी का गठा जैसे बन जाता है या कैल्शियम का डिपोजिशन हो जाता है उसकी वजह से भी हो जाती है बिफोर पीरियर्ड यूजरी थोड़ा सॉल्ट और फ्लूइड रिटेंशन होता है तो उसकी वजह से भी ब्रेस्ट एकदम टैंस हो जाते है तो यूजरी यह सब जो होते हैं उसको हम बिनाइन बोलते हैं बिनाइन चीज बोलते हैं वो कैंसर की गांटे नहीं होती है तो हर महिना जैसे आपका आपकी मावारी खतम होती है आपका मासिक बंद होता है उसके बाद में आप खुद अपना ब्रेस्ट एक्जामिनेशन करने का एक नियम बना दीजिए अपनी लाइफस्टाइल अच्छी बना दीजिए प्रॉपर एक्सराइज प्रॉपर डायेट अबरिक एंचर तो उसको अपनाएज डॉक्टर के पास जाने में बिलकुल खचकाई हे मत हर साल में बद दॉक्टर के पास अपना जैसे अगले एपिसोड में में आपको समझाया था कि हर साल में एक बद गायनेक चेक अप और पैप तेस्ट करवाना जरूरी है उसी तरह ह पर साल एक बार डॉक्टर के पास अपना ब्रेस्ट एग्जामिनेशन भी करवाईए और 40 साल के बाद में एक बार मेमोग्राफी कराओ अगर नॉर्मल है तो आपके डॉक्टर सला देंगे वैसे 2-3-3 साल पर उसको रिपीट करना बहुत ही जरूरी है उसको बिलकुल उसमें खचकाईये मत उसमें हैजिटेट मत होई है मेमोग्राफी से कोई तकलीफ नहीं होती है इतनी या उससे कोई आपको नुक्षान नहीं होता है on the contrary if बहुत अर्ली स्टेज में कैंसर अगर डिटेक्ट होता है तो उसका limited operation से आप अपने ब्रेस्ट को भी बचा सकते हो और आज जिस तरह से जानकर या अपने दी है बहुत इंपोर्टन्ट थी क्योंकि यह ब्रेस्ट कैंसर के बारे में बात थी आज तो ऐसे ही हम हेल्थ अवर्नेस शो में हमारे चैनल के द्वारा हर विक हेल्थ अवर्नेस की सिरीज में अलग-अलग टॉपिक के और अलग-अलग मतलब बहुत सारे सूरत के नामांग की डॉक्टर यहां पर आते हैं और अच्छी तरह से अवर्नेस शो हम यहां से आपको लेके आते हैं जरूर हमारे साथ जूड़े रहिए ऐसे ही फेस्बूक पे और यूट्यूब चैनल इंस्टाग्राम वेबसाइट हमारे साथ सभी सो अच्छी होगा यहां है झाल झाल झाल